Prompt engineering का एक तरीका मुझे बहुत पसंद है। मिसाल देता हूँ मैं आपको, फिर इस पे बात करते हैं। वो एक कहावत याद है, जड़ा बोले ओही कुंडा खोले या ओही बुआ खोले। जो बोलता है वो ही कुंडी खोलता है, उर्दू में अगर इसकी एग्जांपल दूँ तो। अगर आपको एक लार्ज लैंग्वेज मॉडल बोल रहा है कि मुझे अच्छा प्रॉम्प्ट दोगे तो मैं अच्छा काम करूँगा, मुझे ऐसा प्रॉम्प्ट दोगे तो मैं ऐसा काम करूँगा, why don't we ask large language model कि मैं ये करना चाह रहा हूँ, मुझे एक प्रॉम्प्ट बना दो। तो आप उसी से ही कुंडा खुलवा लेना, लार्ज लैंग्वेज मॉडल से ही कह देंगे भाई मैंने प्रॉम्प्ट लिख के दे, मैंने नहीं लिखने आंदा। So large language models have capabilities to write down the prompts as well. और इस वक्त दुनिया में लोग प्रॉम्प्ट को भी सेल करके पैसा बना रहे हैं because they know how to craft a nice prompt. और जब भी आप एक प्रॉम्प्ट बनाएं उसको एवेल्युएट करें, दोबारा से लिखें, फिर दोबारा से लिखें, फिर दोबारा से लिखें, फिर दोबारा से लिखें। और इससे क्या होता है, ट्राई एंड इम्प्रूव your जो भी आपका रिस्पॉन्स है उसको। अब एक और चीज़ मैं बता दूं, लार्ज लैंग्वेज मॉडल के अंदर कभी कभी आपकी लिमिटेशंस होती हैं कि आप हज़ार वर्ड से ऊपर नहीं आउटपुट ले सकते। So you need to write down everything in chunks, तो आपको चंक वाइज चलना होता है, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कुछ चीज़ें कि prompt engineering के अंदर हमारे पास कौन कौन सी चीज़ें जो हैं इंपॉर्टेंट हैं और why we need to use prompt engineering और कौन कौन से पॉइंट्स हैं जो हमें सीखने चाहिए। We need to be very clear and specific. ये मैंने टेकोपीडिया से ये स्लाइड ली है। Very clear and specific. We need to use complete sentences. We need to use we need to use context in the prompt. We need to use prompts as an input example, and then we need to specify our output format. यही नहीं, we need to experiments with the different phrasing, यानी कि जो मैंने एक प्रॉम्प्ट लिखा है वैसे नहीं आंसर आया तो मुझे दूसरा लिखना चाहिए। We need to use appropriate length of the question और the prompt. We need to test and refine. जो मैंने बात की कि आप एक दफ़ा उसे लिखें, चेक करें क्या आउटपुट देता है, फिर लिखें, फिर चेक करें, फिर लिखें, फिर चेक करें। We need to handle edge cases. Edge cases क्या होते हैं हमारे पास, जो बिल्कुल किनारे पे चीज़ें होती हैं which are not actually the power of L L Ms, but we can train them in that. So we need to avoid bias and inappropriate content, जो मैंने आपको पहले एग्जांपल दी थी गोरा कल्चर की और हमारे एशियंस की। And then we need to leverage prompts for fine tuning. We need to also actually fine tune our prompts before having an output. And then we need to collaborate and share insights with the people ताकि prompt engineering और भी improve हो सके। ये एक छोटी सी guide है which can actually train you to create your nice prompts. अगर आप इन सारे रूल्स को यूज़ करते हुए prompt लिखते हैं ना, you will have a really nice answer than writing a prompt के मुझे ये बताओ क्या है, फलां बताओ ये क्या है, फलां बताओ क्या है। नहीं, आपका एक prompt इतना comprehensive होना चाहिए then you can do a lot of things with those prompts.
फिर आपके पास इसका प्रोसेस जो है वो देखना चाहिए आपको। For example, you need to define actually the task and generate setting. आपको पता होना चाहिए डेफिनेशन ऑफ the task जो आप करने जा रहे हैं, और आपको सेटिंग को भी थोड़ा सा ऑप्टिमाइज़ करना चाहिए। There are many settings inside the prompt engineering as well, we need to change, ठीक है। फिर आपको प्रॉम्प्ट को है डिज़ाइन करना, ठीक है। डिज़ाइन के बाद आपको रिफाइन करना है ai मॉडल को भेजने से पहले। फिर मेक रिफाइनमेंट्स एंड इटरेशन, जब आपका ai मॉडल आपको आंसर दे दे, फिर दोबारा जाएं, फिर रीडिफाइन करें, फिर दोबारा जाएं फाइन ट्यून करें, फिर दोबारा जाएं फाइन ट्यून करें। आप रिस्पॉन्स की बेस पे बार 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 अपना प्रॉम्प्ट जो है वो लिखते जाएंगे। जो चीज़ कम और ज़्यादा लगेगी आप उसको फिर थोड़े से इंग्रेडिएंट को डाल लेंगे। इसकी मिसाल मैं वही देता हूँ। आप कोई भी सब्ज़ी बना रहे हैं, अगर आप कुक करते हुए नमक को चेक ना करेंगे तो आपको कैसे पता चलेगा कि नमक कम है ज़्यादा है, मसाले कम है ज़्यादा है। तो हो सकता है आप इनएक्यूरेट इन्फॉर्मेशन के बलबूते पे आगे चलते रहें। So to be very sure, इससे ये होता है कि आप चेक करें, उसको रिफाइन कर लें। अगर नमक थोड़ा सा कम है तो आप थोड़ा सा डाल दें, ज़्यादा है तो आटे का पेड़ा बीच में रखते हैं और whatever you want to do. So these kind of things help you a lot. और ख़ास तौर पे जो शेफ़ होते हैं खाना पकाते वक्त वो इन चीज़ों को बड़ा ख्याल रखते हैं, हर चीज़ को माप तोल के फिर डालते हैं, इंग्रेडिएंट्स को भी मेजर करके रखते हैं। तो आपने अपना प्रॉम्प्ट लिखते वक्त हर चीज़ को मेजर करके रखना है, ठीक हो गया। अब नाइन पॉपुलर यूज़ केसेस कौन कौन से हैं prompt engineering के, बेसिकली उनको हम देखते हैं, और प्रॉम्प्टिंग या prompt engineering कहाँ कहाँ पे यूज़ होती है वो भी देखते हैं, ठीक है। ठीक है जी, यहाँ तक अभी देखते हैं इसको। ये जो मैंने आपको एग्जांपल दी है ये आपको समझ लग गई कि आपको रिफाइन भी करना है चीज़ों को और आप यहाँ पे भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब सबसे पहला यूज़ केस जो है वो है सेंटिमेंट एनालिसिस। आप सेंटिमेंट एनालिसिस कर सकते हैं बाय यूजिंग प्रॉम्प्टिंग, या प्रॉम्प्ट के अंदर सेंटिमेंट एनालिसिस को डाल सकते हैं। लैंग्वेज को ट्रांसलेट कर सकते हैं ईजिली, क्वेश्चन आंसर कर सकते हैं, टेक्स्ट को समराइज कर सकते हैं by using prompt engineering. Then you can generate code, यानी कि प्रॉम्प्ट लिख के कोड को जनरेट कर सकते हैं। You can actually create chatbot responses based on the prompt engineering. You can classify your documents कि ये डॉक्यूमेंट किस किस्म का है। You can capture the image captioning from that prompt. You can name entity recognition, and you can do a lot of things. Generate images, generate A I art, generate video generation, generate a lot of other things which has never been done before three or two years ago. So imagine करें कि अगर दो तीन साल पहले ये काम चला ही नहीं था, किसी को पता ही नहीं था, और अगर ये न्यू चीज़ है, how you can actually uh, do wonders with these things. Like अगर आप सीख जाएंगे तो फ्यूचर ai का है, उसके अंदर प्रॉम्प्टिंग बहुत ज़रूरी है। यही नहीं, अभी और सुनिए, Prompt engineering freelance map के ऊपर अगर आप देखें तो prompt engineering क्या कर रही है, रोल उनका क्या है, ये एक जॉब है, work with cross functional teams to discuss product development, identify use uses of A I tools, design, develop and refine A I generated text prompts. ठीक है, ये एक रोल होता है एक prompt engineering का। बैकग्राउंड क्या है इसमें, कंप्यूटर साइंस की डिग्री चाहिए होती है, या अगर डिग्री नहीं है आपको रिलेटेड फील्ड में डिग्री चाहिए होती है, या आपकी स्किल्स होनी चाहिए, सर्टिफिकेट्स होने चाहिए जो रिकमेंडेड है। And then you can also see the skills. और यहाँ पे उन्होंने सैलरी बताई हुई है जूनियर, एवरेज एंड सीनियर की बेस पे। So these kind of job advertisements are only for prompt engineers जिनको एन एल पी का पता है। और प्रॉम्प्ट इंजीनियर्स क्या करते हैं, जो इंसान हम जैसे लोग जो चैट जी पी टी सवाल पूछते हैं उनको जवाब कैसा और किस तरीके से देना है, ये भी प्रॉम्प्ट इंजीनियर्स की जॉब के अंदर होता है। ठीक है, so writing a prompt, asking something from large language model and then creating a response is the part of actually prompt engineers. और जॉब इसकी सैलरी देख रहे हैं two hundred and eighty thousand dollars per year, average salary three hundred and twenty seven thousand and seniors की three hundred seventy five thousand. So this I am talking about U S and Canada, and you can also talk about Europe, ये सैलरी और भी ज़्यादा हाई होगी, ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी, even Dubai and Saudi Arabia के अंदर भी, और पाकिस्तान के अंदर भी काफ़ी जॉब्स हैं प्रॉम्प्ट इंजीनियर्स की, which you can actually do a lot of things and learn, and then you can actually create prompts for those people. अब एक चीज़ बाकी रह गई है कि हम prompt engineering को as a data scientist and A I engineers कैसे यूज़ कर सकते हैं, और इसकी मिसाल अभी मैं आपको देने वाला हूँ। And now we are going to create two to three examples of a nice prompt. Obviously उसमें काफ़ी चीज़ें ऐड करनी होंगी, रिमूव करनी होंगी। मैं मतलब अगले दस पंद्रह मिनट के अंदर आपको ये सारी चीज़ें नहीं बता सकता, but still I will give you an idea, precise, clear, concise और ये सारे एलिमेंट दे के किस तरीके से हम काम कर सकते हैं। अगर आप रेडी हैं, मैं भी रेडी हूँ, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें और हम prompt engineering पे लाइव एग्जाम्पल्स देखने वाले हैं। और आपको मैं वेबसाइट्स भी बताऊंगा कौन कौन सी वेबसाइट्स इस वक्त मौजूद हैं। क्लियर हो गया? Let's go and deep dive into it dive into it चलो गोताखोरी करते हैं।